हलो फ्रेंड्स वल्कम बैक टू मैं चैनल तोड़ा एविल शो यू आ ट्यूटोरियल ऑफ मीनियेचर ओरंज क्रेट तो इसके लिए पहले मोल्डिट के लिए को पाउडर के हल्प से मिक्स कर लेना है मिक्स करने के बाद मैं उसको ठोड़ा दर के लिए छोड़ दी थी क्योगे मिक्स करने के बाद ही यह थोड़ा सॉफ्ट रहता है तो कोई भी शेप देना थोड़ा प्रॉस्ट होता है तो नहीं से गनिके था यह पूरा only कूपोर की हूं और इंज का जो dotted texture रहता है वो देने के लिए और ये white side जो दिख रहा है उधर से मैं primer का use की थी तो ये portion थोड़ा hard है तो इस portion से थोड़ा prominent texture बन पाएगा और पूरा miniature में मैं बहुत common tools यूज़ की हूँ like knife, blades, mandala tools और ये video का shot भी मैं पहले upload की थी लेकर बहुत फ्रेंड्स मुझे Instagram और Facebook में request कहता फूल वीडियो के लिए तो इस video is specially for them अब मैं बनाओंगे औरेंज उबत विदाउन पिल मुझे ये उतमा proper नहीं लगा अब भी मैं नेक्स्ट लाइम ये और भी प्रोपर बनाने का थ्राय करें दीं अ, आ, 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 कि आ, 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 आ झाल झाल अब मैं ट्राइगी थी पील बनाने की इसके लिए मैं थोड़ा सा क्ले को बेल के औरेंज की इसको पर रख के मेजर की हूँ फिर जिस तरह से औरेंज का चलका उतारा जाता है रांडम दे उसी तरह से क्ले को भी शेप देना है क्ले को वही स्पॉंज की उपर रख के डॉट टिक्चर देना है इसलिए प्रेस की हो फिंगर के हल्प से और मैंडला टूल्स का भी यूज की हूँ तो अब यह पिल कंप्लीट है नेक्स्ट मैं ओरेंज का पीसिस बनाई हूँ थुरा सा क्ले को हब सर्कल के शेप दे के मैं उसको ब्लेड से रैंडबली मार्क की हूँ बस यह रेडी हो जाएगा यह बहुत ही इसी था सब क्ले पीसिस हार्ड हो जाने के बाद ही इसको और्गनाईज की हूँ में इधर और यह जो क्रेट देख रहा है यह मैं आईस्पूल स्टेक्स है बनाई हूँ अगर आप लोग इसका वीडियो भी देखना चाहते हो तो कमेंड में ज़रूर बताएं में नेक्स वीडियो में ज़रूर देदूंगे में ज़रूर आप लोग इसका वीडियो काहते है यह में ज़रूर आप ज़रूरूर आप लोग इसका वीडियो ज़रूर आपएएंगे झाल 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 तो हम लोगा औरेंज केंट रेडी है इदर और यह एक्चुली एक फ्रीज मैंट है जस्ट बैक साइट में एक मैंट को कोई भी स्रोंग ग्लू का हब से अटाश करना है प्रोड़क्स का लिंग आप लोगो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और कुछ भी क्वेरी या सजेशन कुछ भी है तो कमेंट में जरूर बताएगे I will definitely try to follow all your valuable suggestions and will definitely try to solve all your queries. Till then, bye!